नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जतिन पटेल और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel online tricks and offers. दोस्तों, आपके फ़ोन में छुपा है hidden call recording application feature. तो दोस्तों, ये फीचर के बारे में काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा और काफ़ी लोगों को उनके बारे में पता भी होगा, मगर जिनको पता नहीं है उनके लिए ये वीडियो बनाया है मैंने, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे फ़ोन हैं जिसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग की एप्लीकेशन छुपी हुई होती है और उसको एक्सेस भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, उसको कैसे एक्सेस करना है, उसके कैसे settings करना है, ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। मगर दोस्तों, उससे पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप काफ़ी सारी एप्लीकेशन कॉल रिकॉर्डिंग की एप्लीकेशन डालते हैं अपने फ़ोन के अंदर, मगर दोस्तों इसको कोई ज़रूरत नहीं, आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपके फ़ोन के अंदर ही इनबिल्ट एप्लीकेशन आती है। samsung के काफ़ी सारे मॉडल के अंदर इनबिल्ट एप्लीकेशन दी गई है, जैसे A seven, A thirty, A fifty, जितने भी लेटेस्ट फ़ोन है, आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप अपने फ़ोन में से ही सेटिंग कर सकते हैं और उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, सेटिंग देख लेते हैं। तो उससे पहले आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पे डायल पेड में जाना है, यानी आपके कॉल लॉग में जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉल लॉग ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको थ्री डॉट ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन शो होंगे, तो आपको यहाँ पे settings के ऑप्शन में जाना है। तो settings में ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर के ऑप्शन पे मिलेगा रिकॉर्ड कॉल्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थर्ड नंबर का ऑप्शन है रिकॉर्ड कॉल्स, उसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। तो पहला ऑप्शन मिलता है आपको नोटिफिकेशन का, आप नोटिफिकेशन बताना चाहते हैं तो उसको ऑन कर लीजिए। और दूसरा ऑप्शन है दोस्तों ऑटो कॉल रिकॉर्ड्स का, आप देख सकते हैं उसको ऑन कर लीजिए, यानी आपके सारे कॉल्स यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो गए। आप देख सकते हैं ऑल नंबर्स, अननंबर सेव्स और सिलेक्टेड नंबर्स, यानी आपको तीन ऑप्शन मिलता है। आप सिलेक्टेड नंबर्स को रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट नंबर पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आप उसके कॉन्टैक्ट सिलेक्ट कर लीजिए। पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट को आप सिलेक्ट करोगे, वही कॉन्टैक्ट यहाँ पे उसके कॉल्स रिकॉर्ड सेव हो गए। अननोन नंबर्स यानी जो नंबर सेव नहीं होता है वो नंबर से कॉल आता है, तो उसके नंबर से आप खाली कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ से सेव कर सकते हैं। यानी आप यहाँ पे ऑल नंबर पे सेव करना चाहते हैं, यानी ऑल नंबर के कॉल रिकॉर्डिंग आप चाहते हैं तो यहाँ पे ऑल पे क्लिक कर दीजिए। बैक जाएंगे। लास्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है स्टोरेज लोकेशन का, तो आप यहाँ से अपनी इंटरनल स्टोरेज या फिर एसडी कार्ड यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे इंटरनल भी स्टोर स्टोरेज सिलेक्ट कर सकते हैं, आप कोई भी लोकेशन यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो आपके फ़ोन कॉल्स वहाँ पे ही सेव होगी, आपकी फ़ोन मेमोरी या फिर मेमोरी कार्ड आप वहाँ पे सेट कर सकते हैं। रिकॉर्ड कॉल्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जितनी भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग की गई है आप यहाँ से उसको प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपल उसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे प्ले का ऑप्शन मिलेगा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग है आप यहाँ से उसको व्यू कर सकते हैं। काफ़ी लोग इसका गलत भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि कि जिनको पता नहीं होता है उनके अंदर ऑप्शन ये ऑन कर लेते हैं और उसका यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग सुन लेते हैं। तो दोस्तों आप इसका गलत मत यूज़ कीजिए। तो दोस्तों इसीलिए मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपको बताना चाहा कि आपके फ़ोन के अंदर भी इस ऑप्शन को ऑन करके आप अपनी कॉल रिकॉर्डिंग को सेव कर सकते हैं, उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो छोटी सी एक सेटिंग थी जो मैंने आपको बतानी चाहिए। आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए आता रहता हूँ। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो वापस मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।